हेलो फ्रेंड्स, तो आज के इस वीडियो में हम लोग ये वीडियो नंबर कौन सा है, वीडियो नंबर ये है फोर्थ नंबर वीडियो है। इसके पहले तीन वीडियो बन चुकी है इस क्वेश्चन की जो सीरीज चल रही है, तो इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी वीडियो की लिंक प्रोवाइड कर देंगे। तो हम लोग NEET 2021 के लिए पूरा प्रिपरेशन कर रहे हैं, NEET 2021 के लिए। तो जो भी स्टूडेंट 2021 के लिए NEET के प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो मेरे चैनल पे आज तक जितने भी पेपर हुए हैं सभी के एकदम पेपर क्वेश्चन डिस्कस किए जा रहे हैं। AIPMT 2001 से लेके 2020 तक जितने क्वेश्चन हैं सभी क्वेश्चन डिस्कस किए जा रहे हैं। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, अभी वैसे बायोलॉजी का हो रहा है, इसके वन मंथ आफ्टर physics chemistry भी कराए जाएंगे। तो चलिए आज के क्वेश्चन देखते हैं। और प्लीज़ आप लोग चैनल को अगर पहली बार आप वॉच कर रहे हैं चैनल पे, तो प्लीज़ आप लोग प्लीज़ सब्सक्राइब करें और अपने दोस्त को, अपने चैनल को प्लीज़ सपोर्ट ज़रूर करें। मैक्सिमम, अ, तेज़ी से चैनल को ग्रो कराएं जिससे काफ़ी हेल्प हो सके। और तो चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। आप लोग सब्सक्राइब कर लिए ही होंगे। तो क्वेश्चन नंबर 151 से शुरू करते हैं। इसके पहले वीडियो में 150 तक क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं। During transcription the DNA sites at which RNA polymerase bind is called. ये क्वेश्चन कह रहा है कि ट्रांसक्रिप्शन यूनिट में प्रमोटर स्ट्रक्चरल जीन होती है और टर्मिनेटर जीन होती है। तो ये कह रहा है कि जहाँ पे क्या होती है, ट्रांसक्रिप्शन यूनिट होती है, तो इसमें आरएनए पॉलीमरेज जो डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज होती है किस पोजीशन पे जुड़ती है, तो ये प्रमोटर साइट पे जुड़ती है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा। एक प्रमोटर साइट होता है, ये स्ट्रक्चरल साइट होती है, फिर ये टर्मिनेटर साइट होता है। तो ये प्रमोटर साइट हो गया, स्ट्रक्चरल साइट, ये टर्मिनेटर साइट। यहाँ से स्टार्ट होती है, यहीं से ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट होता है। पहले डीएनए से एमआरएनए बनेगा, फिर एमआरएनए से प्रोटीन बनेगी। तो यहीं से तो प्रमोटर साइट पे ये जाके क्या जुड़ जाती है, ये बाइंडिंग साइट आरएनए पॉलीमरेज जो होती है यहीं से जुड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कह रहा है Christmas disease is another name. Christmas disease किसको कहते हैं, तो हीमोफीलिया बी को क्रिसमस डिजीज कहते हैं। ये भी क्वेश्चन आप लोग नोट डाउन कर लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये भी इम्पॉर्टेंट ही था। तो क्वेश्चन नंबर 153 को देखते हैं। कह रहा है इन ड्रोसोफिला में the sex is determined by. तो ड्रोसोफिला हो गया या फिर ह्यूमंस हो गया, दोनों में सेम होता है, यक्स यक्स होता है, यक्स वाई होता है। ये होता है मेल होता है, ये होती है फीमेल होता है। तो इसमें ह्यूमन और ड्रोसोफिला में सेम होता है। तो इसमें 153 में ऑप्शन नंबर थर्ड देख लीजिए, the ratio of pair of X chromosome to the pairs of autosome sex chromosome इसी को कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा।
Next number question, which one of the following pairs is not correctly match. अब इसमें देख, देखना है कि जो फोर चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें कौन सा ऑप्शन गलत है। तो फर्स्ट है विटामिन सी स्कर्वी, तो ये डिफिशियंसी डिजीज दिया गया है। अगर विटामिन सी की कमी हो जाती है तो स्कर्वी हो जाता है, तो ये तो सही है। विटामिन बी टू से प्लेग्रा हो जाती है और विटामिन बी ट्वेल्व से पर्नीसियस एनीमिया हो जाएगी, तो ये भी सही दिया गया है। और विटामिन बी सिक्स से बेरी बेरी, तो ये देख लीजिए ऑप्शन नंबर आप कौन सा, ये यहाँ पे आप बी वन कर लीजिए, विटामिन, विटामिन बी वन से बेरी बेरी होता है तो यहाँ बी वन कर लीजिए और आप गलत लगा लीजिए सेकेंड ऑप्शन। बी टू से प्लेग्रा नहीं होती है, बी थ्री से प्लेग्रा होती है। तो बी थ्री विटामिन जो राइबोफ्लेविन, ये बी टू को राइबोफ्लेविन कहते हैं और बी थ्री विटामिन को क्या कहते हैं, बी थ्री से क्या होता है, प्लेग्रा होता है, जिसको निकोटिनिक एसिड कहते हैं या नियासिन कहते हैं। ये भी आप लोग को पता होना चाहिए। और मेरे चैनल पे एक विटामिन की कंप्लीट वीडियो बनी हुई है, तो उसको अगर आप देख लेते हैं तो कोई भी क्वेश्चन आप गलत करेंगे नहीं, हंड्रेड परसेंट मेरी गारंटी है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसके लिंक भी देखेंगे, प्रोवाइड कर देंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 155 का देखते हैं। What would happen if in gene, gene encoding a polypeptide of 50 amino acid twenty five, twenty five codons U U A is mutated. तो ये तो एक कोडान तो यहाँ यूज है रहा, 24 वाला ऑप्शन हम लोग देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो 155 में फर्स्ट ऑप्शन ही देख लेते हैं, ये polypeptide 25 amino acid will be formed हो जाएगी, तो 155 का ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं। During anaerobic digestion of organic waste such as an producing biogas produce होगा, which one of the following is left under graded. तो इसमें क्या बाद में बच जाएगा आपको, तो बच जाएगा लिग्निन, आपका बच जाएगा, लिग्निन यूज नहीं होता है। Next number question, which one of the following concern photophosphorylation. अब फोटोफास्फोरिलेशन में हम लोग को फोटोफास्फोरिलेशन में क्या होगा, एटीपी फॉर्म होगा, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट। तो ये देख लीजिए 157 का ऑप्शन नंबर सेकंड देख लीजिए, एडेनोसिन डाइफॉस्फेट के साथ है इनऑर्गेनिक फास्फेट अगर जुड़ता है और लाइट एनर्जी मिलती है तो आपको एटीपी फॉर्म हो जाएगा। Next number question, the major role of minor element inside living organism is to act as. तो ये कौन सा एक्ट करता है, माइनर एलिमेंट होता है लिविंग ऑर्गेनिज्म में, तो वो होता है कोफैक्टर ऑफ एंजाइम, एंजाइम का कोफैक्टर, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। Next number question, Which element is located at the centre of the porphyrin ring in chlorophyll. कह रहा है कि क्लोरोफिल के सेंटर में पोरफायरिन जो रिंग होती है उसके सेंटर में क्या होता है, तो ये क्वेश्चन 59 का ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, ये देख लीजिए मैग्नीशियम एम जी। तो कौन सा ऑप्शन आपको, ये मैग्नीज है, ये एम एन है, ये मैग्नीशियम है, एम जी है, तो ऑप्शन नंबर सेकेंड करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 160 देखते हैं। The major portion of the dry weight of plant. Dry weight जो होता है तो उसमें मैक्सिमम क्या पाया जाएगा, तो आप लोग याद कर लीजिए C H O carbon, hydrogen और ऑक्सीजन, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। Next number question, which one of the following mineral element play important role in biological nitrogen fixation. तो बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन से क्या होता है, तो बायोलॉजिकल नाइट्रोजन जब फिक्सेशन होता है तो जैसे मान लीजिए नाइट्रोजन, नाइट्रोजन से जब क्या होता है बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन, नाइट्रोजन से जब अमोनिया बनती है तो इसी को तो बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन कहते हैं। ये, ये एक एनारोबिक प्रोसेस होता है, ये भी आप नोट डाउन कर सकते हैं। बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन क्या होता है, एनारोबिक प्रोसेस होता है, जहाँ पे ऑक्सीजन एब्सेंट होती है वहाँ पे उसको कहते हैं एनारोबिक प्रोसेस। और इसमें जानते हैं ये एक एंजाइम यूज होता है इस प्रोसेस में, जिसको कहते हैं nitrogenase, nitrogenase enzyme, nitrogenase enzyme use होता है। और इसमें एक, इसमें क्या दो एलिमेंट होते हैं, मॉलिब्डेनम होता है और आयरन प्रेजेंट होता है। तो अब ये क्वेश्चन आप लोग करेक्ट कर देंगे। ये मॉलिब्डेनम आयरन इसमें क्या करते हैं, ये नाइट्रोजिनेज एंजाइम में प्रेजेंट होते हैं, हेल्प करते हैं नाइट्रोजन फिक्सेशन में। और ये तो ऑप्शन नंबर आप कौन सा करेक्ट करेंगे, मॉलिब्डेनम और क्या होता है, आयरन होता है, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ आप करेक्ट करेंगे। और एक बार क्वेश्चन ये भी पूछा गया था कि biological nitrogen fixation oxidation process है कि रिडक्शन प्रोसेस है, तो ये आपको पता होना चाहिए कि ये रिडक्शन प्रोसेस है, क्योंकि ये नाइट्रोजन से किसमें अमोनिया में जा रही है। तो ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा करेक्ट हो जाएगा, molybdenum. Next question number, stomata of cam plant. अब ये कैम प्लांट की बात कर लिया तो कैम प्लांट क्या होते हैं, इसमें स्टोमेटा जो होते हैं कैसे क्या होते हैं, 162 का ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट करेंगे, तो ये इसके स्टोमेटा जो होते हैं ये देख लीजिए, ओपन ड्यूरिंग द नाइट, ये रात में इसके स्टोमेटा खुलते हैं। वैसे तो जितने प्लांट होते हैं उनके स्टोमेटा दिन में खुलते हैं फोटोसिंथेसिस करने के लिए, but C M cam plant जो होते हैं इनके स्टोमेटा नाइट में खुलते हैं और डे में क्या होते हैं, बंद हो जाते हैं, दिन में बंद हो जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर आप डायरेक्ट थर्ड ऑप्शन करेक्ट कर सकते हैं। Next question number, in a flowering plant में आर्ची, आर्च ये देख रहा है आर्किस्पोरियम गिव्स राइज टू।
अब क्या दे रहा आर्किस्पोरियम गिब्स क्या करती है, तो ये देख लीजिए 163 का ऑप्शन फ्लावरिंग प्लांट का मतलब एंजियोस्पर्म की बात कर रहा है, तो इसमें option number B option second B option correct हो जाएगा। Second option both wall and the sporogenous cell जो होती हैं ये आर्किस्पोरियम जो राइज करती हैं, गिब्स राइज करती हैं both wall and sporogenous cell, तो ऑप्शन नंबर सेकेंड करेक्ट हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 164 देख लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डिफरेंशिएशन ऑफ सूट, तो सूट की बात कर रहा है, रूट की बात कर रहा नहीं रहा है। अगर रूट की बात करता तो रूट की बात अगर करेगा तो ऑक्सिन याद करना है, ऑक्सिन की मात्रा अधिक होगी, ऑक्सिन एक प्लांट हार्मोन है, बट यहाँ पे सूट की बात कर रहा है तो साइटोकाइनिन की मात्रा अधिक होनी चाहिए। तो 164 का ऑप्शन नंबर आप अब देख लीजिए, सेकंड ऑप्शन हाई साइटोकाइनिन और ऑक्सिन का रेशियो होना चाहिए, साइटोकाइनिन का रेशियो अधिक होना चाहिए, तो सूट कंट्रोल डिफरेंशिएशन में सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Next number question, the cells of the quiescent centre. Quiescent centre वो सेंटर होती है जहाँ पे डिवीजन नहीं होता है, इज करेक्टराइज्ड बाय, तो 165 का ऑप्शन नंबर देख लीजिए, इसमें second option having light cytoplasm and small nuclei सही हो जाएगा। इसमें स्मॉल न्यूक्लियाई होगा और हैविंग लाइट साइटोप्लाज्म कम मात्रा में साइटोप्लाज्म होगा। Next number question, in sugar cane plant CO2 is fixed in malic acid in which the enzyme the fix CO2। तो ये शुगर केन की बात कर रहा है, तो 166 में पहले तो ये पता होना चाहिए कि ये शुगर जो शुगर केन है प्लांट है, ये शुगर केन प्लांट क्या होते हैं, तो ये पहले पता होना चाहिए, ये सी फोर प्लांट होते हैं। कौन सु-, शुगर केन। अब सी फोर प्लांट में आप देख लीजिए सी ओ टू फिक्सेस फिक्स जो करता है वो क-, क्या होता है, तो P E, P E P होता है, फास्फोइनॉल पायरुवेट होता है, तो वही करता है, सी ओ टू को फिक्स करता है, तो फास्फोइनॉल पायरुविक एसिड कार्बोक्सिलेज। तो ऑप्शन नंबर ये देख लीजिए, सेकेंड ऑप्शन डायरेक्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कह रहा है stomata of plant open due to, जो स्टोमेटा प्लांट में होते हैं, प्लांट के लीफ में जो होती है स्टोमेटा होती है, इसमें, इसमें कह रहा है कि जो छोटे-छोटे स्टोमेटा होते हैं, इसमें ये कह रहा है कि कब ओपन होते हैं, ड्यू टू किसके कारण, तो 167 का ऑप्शन नंबर आप डायरेक्ट, जब पोटेशियम का क्या होगा, इन्फ्लक्स होगा, मतलब अंदर जाएगा ना कि बाहर जाएगा, तो इन्फ्लक्स होगा तब स्टोमेटा ओपन हो जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर आप 167 का फर्स्ट ऑप्शन देख लीजिए, influx of potassium ion. Next question number, question number 168 देख लीजिए, कह रहा है plants deficient of element zinc. अगर जिंक में क्या होता है, ऑक्सिन होता है, ऑक्सिन एक प्लांट हार्मोन है, इसमें कौन सा एलिमेंट होता है, जिंक होता है। तो ये तो क्वेश्चन एकदम ऐसे ही आप करेक्ट कर सकते हैं। Plant deficient of element zincs So its effect of biosynthesis of plant growth hormone, तो वो कौन सा प्लांट ग्रोथ हार्मोन है, तो ऑक्सिन। 168 का ऑप्शन नंबर आप डायरेक्ट फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट कर सकते हैं। Next number question, which one of the following is wrong in relation to photo respiration. पहले तो ये पता होना चाहिए कि फोटो रिस्पायरेशन क्या है। तो फोटो रिस्पायरेशन ये ओनली किसमें, सी थ्री प्लांट में होती है, ना कि सी फोर प्लांट में। तो आप लोग लिख सकते हैं ओनली सी थ्री प्लांट में ये होती है। क्या होती है, फोटो रिस्पायरेशन। फोटो रिस्पायरेशन को हम कहते हैं एक वेस्टेज रिएक्शन है, W A S T E S wastage reaction है। वेस्टेज रिएक्शन मतलब बकवास रिएक्शन क्यों है, क्योंकि इसमें हम लोग को रिएक्शन तो होती है बट एटीपी एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट जिसको एनर्जी कहते हैं, एनर्जी तो बनती ही नहीं है, एनर्जी मिलती नहीं है, इसीलिए इसको वेस्टेज प्रोसेस कहते हैं। एक बार क्वेश्चन ये भी पूछा गया था कि फोटो रिस्पायरेशन किसमें कहाँ पे होता है, तो ऐसे आप लिख सकते हैं, पीसीएम लिख सकते हैं, इसमें पराक्सीसोम्स लिख लीजिए, P E R O X Y peroxy S O M E peroxisomes, chloroplast लिख लीजिए, C H L O R O chloro P L A S T chloroplast और mitochondria M I C H O M I M I T O O N D R I A mitochondria. तो इसमें कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, फोटो रिस्पायरेशन के रिलेशन में हम लोग को रॉन्ग देखना है, कौन सा करेक्ट नहीं है। अकर्स इन क्लोरोप्लास्ट, तो क्लोरोप्लास्ट में तो चलती ही है ये। It occurs in day time, ये भी सही है। It characterise by C four plant, यही गलत हो जाएगा, ये ओनली सी थ्री प्लांट में होती है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। यही गलत दिया गया है और ये गलत कह रहा है रॉन्ग रिलेशन कौन इसमें मैच किया गया है, तो यही गलत है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। Next number question, in which one of the following nitrogen is not a constituent. इसमें कह रहा है नाइट्रोजन किस में नहीं पाया जाएगा, तो डायरेक्ट आप इडियोब्लास्ट सेल, ये स्टोरेज सेल्स होती हैं, तो इसी में नाइट्रोजन नहीं पाया जाएगा, तो ऑप्शन नंबर आप फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट कर सकते हैं। Next question number, diffuse porous wood is characteristic of those plant which are growing in. तो डिफ्यूज पोरस वुड जो होती हैं जिसमें छोटे छोटे छिद्र होते हैं, वो क्या होते हैं, अल्पाइन रीजन में उगते हैं या कोल्ड विंटर रीजन में या टेम्परेट क्लाइमेट या ट्रॉपिक्स में। तो 171 का ऑप्शन नंबर आप डी लगाइए, ट्रॉपिक्स रीजन में ये होते हैं, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। Next number question, the apical meristem of the root is present. कह रहा है एपिकल मेरिस्टेम में रूट कहाँ पे प्रेजेंट होती हैं, तो ये देख लीजिए एपिकल मेरिस्टेम में जो रूट होती हैं ये 172 का ऑप्शन नंबर आप देख लीजिए कौन सा, ओनली इन रेडिकल में, ओनली इन टैप रूट में या ओनली एडवेंटिशियस रूट में, तो ये सभी में होती हैं। Apical meristem of root is present होती हैं, इन आल में सभी में होती हैं, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कह रहा है बायोसिस्टमैटिक्स एम्स इज, तो बायोसिस्टमैटिक्स क्या होती है ये आपको देखना है। तो 173 का बायोसिस्टमैटिक के रूप में कह रहा है, तो ऑप्शन नंबर आप कौन सा करेक्ट करेंगे ये देख लीजिए। बायोसिस्टमैटिक का मीन्स होता है the classification of organism based on their evolutionary history and, and establishing their phylogeny on the total totality of various parameters from all field study. तो ये एवोल्यूशन से संबंधित है, तो ऑप्शन नंबर आप थर्ड बायोसिस्टमैटिक थर्ड ऑप्शन करेक्ट करेंगे इस क्वेश्चन में। Next question number, juicy hairs like structure observe in the lemon fruit develops from. तो कह रहा है जो लीमन नींबू होता है उसमें जो जूसी टाइप होती है, तो जो रेशा टाइप होता है वो क-, क्या होता है, जूसी हेयर लाइक वो क्या होती है, एक्जोकार्प होती है, मीजोकार्प या इंडोकार्प या मीजोकार्प एंड एंडोकार्प होती है। तो 174 का वो ऑप्शन नंबर आप थर्ड लगाएंगे इंडोकार्प, तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन में। ये चलिए इस वीडियो का last number question, which, which fraction of the visible spectrum of solar radiation are primarily absorb by carotenoid of the higher plant. अब कैरोटिनॉइड दिया जा रहा है तो आपको कलर पता होना चाहिए कैरोटिनॉइड के रिस्पेक्ट में कौन सा कलर होता है। तो 175 का ऑप्शन नंबर आप डी ऑप्शन या फोर्थ ऑप्शन लगा सकते हैं, वायलेट एंड ब्लू कैरोटिनॉइड दिया तो ऑप्शन ये डायरेक्ट हम लोग करेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। 25 क्वेश्चन इस वीडियो में और बचे हैं। 2003 के जो क्वेश्चन है AIPMT में आए थे तो 100 क्वेश्चन आए थे, तो पहले तो 100 आते थे, अब तो 90 क्वेश्चन आते थे, NEET में आने लगे हैं। तो अभी हम लोग 75 मतलब 75 क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं। अब 25 क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे। इस वीडियो में हमने 25 प्लस क्वेश्चन, 25 क्वेश्चन डिस्कस किए। तो चलिए आप लोग प्लीज़ अपने फ्रेंड्स को सपोर्ट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स को शेयर करें, और ताकि जिससे चैनल ग्रो हो सके और काफ़ी हेल्प हो सके काफ़ी स्टूडेंट का। तो चलिए स्टूडेंट, मेरे चैनल पे Nursing Paramedical Pharmacy की भी तैयारी कराई जाती है और कराई गई थी 2020 बैच के लिए, तो काफ़ी स्टूडेंट ने सिलेक्शन भी लिया है। तो चलिए, थैंक यू स्टूडेंट।